Hello students, welcome back to Sachin math classes. जो हमारा एमएससी का मैथ चल रहा है Fluid mechanics and Seismology, तो हम Fluid mechanics पार्ट को हम कर रहे हैं। Fluid mechanics के अभी तक हमने थर्टीन लेक्चर कर लिया, आज हमारा फोर्टीन लेक्चर है। इससे पहले के लेक्चर चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ प्लेलिस्ट का, जाके देख सकते हो। अगर एमएससी के और भी कोई मैथ चाहिए तो बहुत सारे मैथ हमने कंप्लीट करा देते हैं, जाके नीचे डिस्क्रिप्शन में देख सकते हो। अगर आप नोट्स की पीडीएफ लेना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपके पास टेलीग्राम चैनल का लिंक होगा, वहाँ पर जाके आप नोट्स की पीडीएफ भी ले सकते हो। ठीक है, और अगर चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। ठीक है, आज का टॉपिक टॉपिक क्या है हमारा, Euler Equation of Motion, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा आज का। इसको ध्यानपूर्वक समझना, एक एक स्टेप को हम अच्छी तरह करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो क्या है Euler of equation of motion. ठीक है, इसमें सबसे पहले मैं बता देता हूं, एक कोई हम क्लोज क्लोज सरफेस ले सकते हैं, डेल एस हमने क्लोज सरफेस ले लिया, इसका वॉल्यूम हमने डेल we ले लिया। क्या है, कोई क्लोज कर्व ले लिया, इसका हमारा हमने सरफेस एरिया मान लिया डेल एस, इसका वॉल्यूम मान लिया डेल we. ठीक है, इसके अंदर हमने कोई एक पार्ट छोटा एरिया हमने कंसिडर कर लिया, मान लो ये, जिसका मैंने नाम दे दिया डेल एस। ठीक है, और इसके आउटसाइड हमने एक मान लिया हमारा एन कैप, क्या है, नॉर्मल वेक्टर। इतना हमारे कंसिडर किया है। क्या किया दोबारा बता देता हूं क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये छोटी छोटी चीज़ें थोड़ी देर में बहुत दिक्कत करने वाली है। एक क्लोज कर्व ले लिया बेटा, जिसका हमने जिसका हमने सरफेस एरिया डेल एस मान लिया, वॉल्यूम डेल we मान लिया, फिर एक कोई छोटा एरिया और कंसिडर कर लिया जिसको हमने डेल एस नाम दे दिया। ठीक है, एक हमने इसके आउटसाइड हमने एन कैप नॉर्मल वेक्टर मान लिया है। यही रामायण यहाँ पे इस पेज पे ये लिखी हुई है। ठीक है, और यहाँ पे रो हमारी क्या है, डेंसिटी रहती है, सबको पत, सबको पता है जो रो होती है वो क्या होती है, डेंसिटी होती है हमारी। ठीक है, रो क्या होती है बेटा, डेंसिटी होती है हमारी। ठीक है, यही लिखा हुआ है, एक बार पढ़ के और बता देता हूँ। Let us suppose del S denote the close surface area of the particle of moving fluid. ठीक है, डेल एस हमारा क्या है, मूविंग फ्लूइड का सरफेस एरिया है। And particle moving along the fluid with velocity Q, Q को सब सबको पता है क्यू हमारा क्या होता है, फ्लूइड की वेलोसिटी होती है। और इसी के अगर चेंज कर दिया जाए करली क्यू, तो हमारा क्या हो गया बेटा, फ्लूइड की वेलोसिटी हो गई। अगर हम करली करली क्यू अपॉन करली टी कर दें, चेंज ऑफ कर दें वेलोसिटी को, तो ये क्या बन जाता है, एक्सेलरेशन बन जाता है। ये सभी को पता है, आगे आने वाले टाइम में भी यूज भी करेंगे इसको। डेल we क्या है, वॉल्यूम है of the enclose surface, rho हमारा डेंसिटी ऑफ the fluid है, डेल एस हमने सरफेस एरिया माना है, सरफेस एलिमेंट माना है इसका। डेल एस क्या है, surface element of del S का क्या है, सरफेस एलिमेंट माना है, एन हमारा नॉर्मल यूनिट वेक्टर है। ये मैं आपको एक छोटे से डायग्राम के माध्यम से बता चुका हूँ। अब आते हैं मेन टॉपिक बेटा, इस डायग्राम को बहुत अच्छे से हमें समझना। यहाँ पे कहते हैं now on the element there exist two type of force. दो डेफिनेशन आती है, एक बॉडी फोर्स हमारी और एक सरफेस फोर्स। बॉडी फोर्स हमारा किसके इक्वल होता है, यहाँ पे फोर्स पर यूनिट मास, मतलब फोर्स अपॉन मास के इक्वल होगा बेटा। सरफेस एरिया हमारा किसके इक्वल होगा, फोर्स अपॉन एरिया।
ठीक है, ये याद रखना दोनों। बॉडी फोर्स क्या होता है, force per unit mass, surface force क्या होता है, फोर्स पर यूनिट एरिया। ठीक है, पी हमारा प्रेशर ऑफ क्या है, let P be the fluid pressure at del S and del S is moving locally with the fluid, ये सभी को पता है। जो हमने छोटा ये एरिया था, ये छोटा सरफेस माना था ना डेल एस, इसका बोल रहा है, ये हमारा मूविंग करता रहेगा लोकली विद द फ्लूइड। ठीक है, आगे चलते हैं। अब आते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजों के ऊपर धीरे धीरे। देखो अभी क्या है, फोर्स ऑन इट, देखना force on it due to the fluid outside the particle is. अब डायग्राम बनाता हूं यहाँ पे, ये था हमारा, ये हमारा छोटा एरिया था डेल एस, ठीक है, ये एन कैप यहाँ पे था, इसका वॉल्यूम we था और ये हमारा डेल एस था। ठीक है, क्या बोला, force on it due to the fluid outside the particle. ये अब किस पे फोर्स है, ओनली इस एरिया पे बेटा, जो हमने कंसीडर किया डेल एस वाला एरिया, ये छोटे वाला एरिया, इस डेल एस पे आउटसाइड फोर्स कितना लग रहा है बाहर से। ठीक है, तो आउटसाइड से एक तो एन कैप की डायरेक्शन ये है और फोर्स हमारा इस डायरेक्शन में उल्टा लग रहा है, तो इसके लिए हमारा नेगेटिव है, नेगेटिव का साइन लगा दिया। अब ओनली इस पार्टिकल पे डेल एस पे कितना फोर्स है ये निकाले, टोटल फोर्स नहीं निकाल रहे, इस डेल एस पे कितना फोर्स है ये निकाल रहे हैं। अभी यहाँ पे क्या है, आप सभी को पता है यहाँ पे प्रेशर का यूज हुआ, तो उधर पी आया था, पी हमारा क्या होता है प्रेशर, तो प्रेशर किसके इक्वल होता है, एक एक चीज को सुनना, प्रेशर हमारा किसके इक्वल होता है, फोर्स अपॉन एरिया। ठीक है, यहां से अगर मैं फोर्स की वैल्यू निकालूं तो क्या आएगी, प्रेशर इनटू एरिया, सभी को पता है। और यहां प्रेशर को किससे डिनोट कर रहा हूं मैं, पी से। एरिया हमारा क्या है बेटा, Del S N cap. Area क्या है, डेल एस है हमारा, क्योंकि हम किस पे लगा रहे हैं, डेल एस पे लगा रहे थे, ये हमारा एरिया इस एरिया पे ओनली, मैंने बताया था ना एरिया, इस एरिया पे ओनली, तो ये हमारा डेल एस एरिया था। और एन कैप क्यों आया, क्योंकि बेटा एन कैप हमारा दिया हुआ डायरेक्शन, इसके रिवर्स इसमें क्या है बेटा, नेगेटिव का साइन। तो ये समझ में आया कि यहाँ पे आया, कैसे आया, ये छोटी सी चीज थी, समझो इसको, फिर आप समझोगे नहीं आया कहाँ से। तो ये कहाँ से आया, ये नोट्स में यहाँ पे इसको अपने बना लेना है जो मैंने यहाँ पे समझाया है। एग्जाम में ऐसे नहीं किसी नोट्स में मिलेगा और ना ये समझाया हुआ किसी ने ये कहाँ से आया है। ठीक है, अब यहाँ पे बेटा समझो, अब थोड़ा रफ कर लेते हैं इसको, फिर दोबारा से डायग्राम का यूज करेंगे हम, इसको फिर दोबारा से बना देता हूँ। ठीक है, ये डेल एस वाला एरिया है बेटा। अब क्या बोला, टोटल फोर्स, अभी तक टोटल फोर्स नहीं था, उस एलिमेंट पे था जो ओनली डेल एस है, उस उस एरिया पे था। अब टोटल फोर्स इस पूरे के ऊपर फोर्स, इस पूरे के ऊपर फोर्स बेटा, on the fluid particle due to the action of surrounding fluid is, पूरे पे फोर्स कितना है, तो क्या हो जाएगा माइनस, माइनस तो आएगा ही क्योंकि बाहर से लग रहा है, इन अंदर ऐसे, तो del double integral del S N cap P D S, ये हमारा टोटल है, और इसको हमें कन्वर्ट कर दिया किसमें, वॉल्यूम में, तो ट्रिपल इंटीग्रेशन हो जाएगा डेल पी डी वी। ये किससे कन्वर्ट हुआ बेटा, बाई गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम से हमारा ये कन्वर्ट हुआ। डेल एस हमारा किसमें कन्वर्ट होगा, डेल we में। तो हम ये हमारी एक इक्वेशन बन गई बेटा, जिसका आगे यूज भी करेंगे हम।
सबको पता है। अभी आगे देखो, यहां तक का समझ में आ गया, इस सरफेस का निकाल दिया, अभी अभी बॉडी का निकालेंगे, अभी सरफेस का निकाला था यहाँ पे, सरफेस पे डेल एस का हमने निकाला, यहाँ पे हमने सिंगल पे कितना है, फिर पूरे पे कितना है बेटा, मैंने ये भी निकालना सिखाया आपको, कोई टरट्टा नहीं मरवाया, एक चीज बताया यहाँ पे। अब क्या है, let F be the force per unit mass at any volume element del V of the particle. F क्या है, फोर्स पर यूनिट मास। बेटा फोर्स पर यूनिट मास मैंने कहां पे बताया था, हमारा क्या होता है, सरफेस फोर्स होता है। सरफेस फोर्स किसके इक्वल बताया था मैंने, फोर्स पर यूनिट एरिया के ऊपर, ठीक है, फोर्स पर यूनिट मास, ठीक है, at any volume del V of the particle. अब आगे क्या बोलता है उसके ऊपर चलते हैं कि क्या बोला बेटा, टोटल, यहां पे देखो total body force is, total body force क्या होगा बेटा, पूरे क्या है इंटीग्रेशन डेल वी, ये यहाँ पे क्या है इसको समझना, ये क्या है, रो किससे डिनोट करते हैं हम, डेंसिटी से, इसको हम किससे डिनोट कर रहे थे, वॉल्यूम से। कैसे आया मैं वो बता रहा हूं। एफ हमारा क्या है वो देखो, अभी रो तो क्या है बेटा डेंसिटी, यहाँ समझना, ये टोटल फोर्स कैसे, ये इक्वल टू फोर्स है ना, force is equal to force आएगा तभी तो होगा ना। ये हमारा क्या है, रो कितना होता है, डेंसिटी, डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, mass into mass upon volume. F क्या होता है हमारा, फोर्स कौन सा है हमारा, अभी मैंने बताया था एफ अपॉन एम, अभी मैंने पढ़ाया ना, अरे यार अभी तो पढ़ाया था। सरफेस फोर्स क्या होता है, फोर्स पर यूनिट मास होता है ना हमारा, तो ये एफ क्या है हमारा, force per unit mass, surface force है। एफ क्या है, सरफेस फोर्स है, और वॉल्यूम क्या है, वी है हमारा, तो वी से we cancel, M से N cancel, force is equal to force आया, तो फोर्स हमारा टोटल बॉडी फोर्स कहाँ से आ गया, ये आ गया बेटा। अब आगे क्या बोल रहा है ये, since the mass of volume element del V is, ये अभी मास, ये हमारा किसके इक्वल है, डेल रो डेल वी हमारा क्या होता है बेटा, मास सबको पता है मास का formula, that of entire fluid particle is, तो ये हमने बता ही दिया, मैं अभी थोड़ी देर पहले ये रामायण तो बता ही दिया, अभी कैसे आया, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है, but the mass is constant hence equation of motion of fluid particle is. तो equation of motion of fluid particle बेटा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, इसको रटना नहीं है, इसको एक एक चीज समझेंगे, ठीक है। इसको साफ कर देता हूँ, इसका थोड़ा अभी कोई यूज नहीं है, कि कहाँ से क्या क्या आया वो आपको समझ में आ गया होगा। इस इक्वेशन को समझो, इक्वेशन क्या होती है हमारी, यहाँ पे क्या है ये आपको पता है, ये हमारा क्या टोटल फोर्स है, पहले मैं बताता हूँ ये क्या है, टोटल फोर्स है, ठीक है। और जो हमारा ये पहले वाला है रो एफ, ये हमारा क्या है बेटा, बॉडी, बॉडी फोर्स है, वो जो डेल पी है ये क्या है, सरफेस फोर्स है, जो कि आप पहले निकाल चुके हो। दोनों को ऐड किया। अब बोलोगे सर ये माइनस का साइन, अरे माइनस का साइन इसलिए है, एक में नेगेटिव था हमारा, यहाँ पे मैंने पढ़ाया नहीं था नेगेटिव, तो वो नेगेटिव वाला साइन है, इसलिए प्लस माइनस माइनस हो गया हमारा। तो टोटल फोर्स तो ये हो गया इज इक्वल टू, अब मैंने बताया था D Q upon D T क्या होता है बेटा हमारा, बताओ, एक्सेलरेशन बताया था ना थोड़ी देर पहले, ये क्या है एक्सेलरेशन, और ये पूरा क्या है, अभी आपने थोड़ी देर पहले ही पढ़ा है मास, यहाँ पे ये पढ़ा हुआ ना, ये रहा, अभी पढ़ा है ना, entire fluid particle that is the mass of the volume, ये था हमारा एंटायर फ्लूइड का जो मास था ये था, तो ये हो गया। अब फोर्स हमारा क्या होता है, फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन। मास तो ये हो गया, एक्सेलरेशन ये हो गया, टोटल फोर्स, फोर्स का फॉर्मूला लगा दिया एक प्रकार से। फोर्स क्या होता है, टोटल फोर्स दोनों बॉडियों का, सरफेस का और उसका बॉडी का। मास हमारा डी के अपॉन डी टी है, सॉरी मास इंटू एक्सेलरेशन बेटा, मास हमारा ये हो गया, एक्सेलरेशन हमारा ये हो गया। अब इस इक्वेशन को आगे सोल्व कर लो, आगे चलते हैं। अभी इस इक्वेशन को मैंने यहाँ पे एज इट इज लिख दिया, ये आगे वही है, एक्सेलरेशन होता है, D Q by D T acceleration होता है, ये वही लिखा हुआ, ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं। अब यही इक्वेशन को हमने क्या किया, एक साइड लेके आ गए, क्या है, इस इक्वेशन को एक साइड लेके आ गए, तो दूसरी साइड में जीरो हो गया। अब देखोगे कि डेल वी डेल वी हमारा कॉमन है और इंटीग्रेशन डेल वी इंटीग्रेशन दोनों में कॉमन है, कॉमन ले लिया इंटीग्रेशन और डी वी, अंदर हमारी ये टर्म बच गई। ठीक है बेटा, तो अंदर ये टर्म बनी, जब किसी का इंटीग्रल जीरो है तो उसके अंदर वाली टर्म भी हमारा किसके इक्वल होगी, जीरो के इक्वल होगी। जब किसी चीज़ का इंटीग्रल जीरो है तो उसके अंदर वाली टर्म भी जीरो होगी। तो हमने क्या ले लिया, इसको इक्वल टू जीरो ले लिया, अंदर वाले टर्म को, अंदर वाले टर्म को जीरो लिया तो इस टर्म को दूसरी साइड लेके गया मैं, और इस टर्म को दूसरी साइड, तो हमारी ये आ गई। अब इस रो को यहाँ से मैंने हटा के दूसरी साइड मल्टीप्लाई कर दूंगा, इसके अपॉन में रो, इसके अपॉन में रो, तो यहाँ डी के अपॉन डी टी बच जाएगा, तो रो से रो कैंसिल हो जाएगी, तो यहाँ एफ बच जाएगा या one upon rho del P बच जाएगा। बेटा यही थी हमारी यूलर इक्वेशन की नॉर्मल फॉर्म, जो जर्नल फॉर्म होती है वो। अभी बहुत फॉर्म सीखेंगे, काट भागना नहीं है, ठीक है। ये हमारा आंसर हो गया, most general form of the Euler equation motion. ये तो जर्नल फॉर्म हो गई। अब इसकी बात करेंगे वेक्टर फॉर्म में, कि इसको वेक्टर फॉर्म में हम कैसे लिखते हैं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। अभी ये हमारी इक्वेशन आई थी, अभी आपने सीखा हो तो जस्ट अभी आई थी, और थोड़ी देर पहले मैंने बताया था डी बाई डी टी हमारा क्या होता है, मटेरियल डेरिवेटिव होता है, जो कि मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। और मटेरियल डेरिवेटिव का हमारा फॉर्मूला क्या होता है बेटा, जब इसको सिंपल फॉर्म में लिखोगे ना तो ये मटेरियल डेरिवेटिव के इक्वल आ जाता है। और इसका हमारा इक्वेशन, इसका मटेरियल डेरिवेटिव की वैल्यू क्या होगी, देखो मैं यहाँ पे लिख ही देता हूँ, जो डी क्या बाई डी टी जो मटेरियल डेरिवेटिव इसकी वैल्यू ये हो जाएगी। ये बेटा किसके मटेरियल डेरिवेटिव के इक्वल है, ये किसकी वैल्यू है, मटेरियल डेरिवेटिव की।
वैल्यू पुट किया, is equal to minus is equal to F vector minus one upon rho del P. अब आपने एक आइडेंटिटी पढ़ी है, क्या होती है, ये होती है वेक्टर कैलकुलस में, क्या होती है, वी डॉट डेल का ब्रैकेट वी, इसका क्या फॉर्मूला होता है, del one by two V square minus V into curl V होता है बेटा, यहाँ पे वी नहीं लिखा हुआ, वी और आएगा, कर्ल वी, ठीक है। इसको अप्लाई कर दो, यहाँ पे क्या है, इस पे अप्लाई करना है, क्योंकि ये क्या है, देखो क्यू डॉट डेल क्यू, इसको ओपन करोगे तो ये लिखना है, तो हमने इसको ओपन करके ये लिख दिया यहाँ पे, बताओ लिख दिया, ये इसकी आ गई वेक्टर फॉर्म, ठीक है, ये क्या आ गई, इसकी वेक्टर फॉर्म आ गई। अगर आपसे एग्जाम में पूछ ले कार्टेशियन फॉर्म तो क्या करोगे, अरे कार्टेशियन फॉर्म में कुछ नहीं करना आपको, देखो मैं बताता हूँ, इसी इक्वेशन में आपको क्या करना, क्यू की वैल्यू पता है, क्यू क्या होता है हमारा, U I vector, V J vector, W K vector. Curl की वैल्यू क्या होती है, curly upon curly I vector, curly upon curly D Y J vector plus curly upon curly Z K vector. F क्या होता है हमारा सभी को पता है, X I vector, Y J vector, Z K vector. सारी वैल्यू पुट करो इस इक्वेशन में, और जो इक्वेशन आएगी वो हमारी कार्टेशियन फॉर्म आ जाएगी। देखो जर्नल फॉर्म, वेक्टर फॉर्म और कार्टेशियन फॉर्म, तीन ही फॉर्म आ गई। ये आपके एग्जाम में बारह मार्क्स का आया हुआ क्वेश्चन था अभी तक, ठीक है। तो कुछ नहीं बेटा, इस वीडियो को दो बार देखो, ये बहुत ही ईजी टॉपिक है, ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं, ठीक है। अगले लेक्चर में हम बर्नौलीज इक्वेशन सीखेंगे, ठीक है। कौन सी इक्वेशन, बर्नौलीज, मैं दिखा देता हूँ एक बार, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको छोड़ना मत कि ट्वेल्थ वाला टॉपिक है, ट्वेल्थ वाला टॉपिक नहीं, थोड़ा अटके है उसको। बर्नौलीज इक्वेशंस, या इसका दूसरा नाम है integration of Euler equation of motion, या तो इसे नाम से एग्जाम में आएगी या फिर integration of Euler equation of motion. Euler equation of motion अलग था, integration of Euler equation motion अलग है, क्योंकि जो यूलर इक्वेशन आएगा उसका इंटीग्रेशन करना है वो अलग आता है, और इसकी को दूसरा नाम है बर्नौलीज इक्वेशन, ठीक है बेटा। ये नेक्स्ट लेक्चर नंबर फिफ्टीन में सीखेंगे। और हाँ, अगर आपको किसी भी एमएससी का नोट्स चाहिए, एमएससी के नोट्स चाहिए plus video lectures plus previous year question paper, तो मात्र R S hundred rupees, Telegram channel नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाके आप ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पे आपको हाई भेजो और मैं आपको कांटेक्ट कर लूँगा, वहाँ पे आपको मिलेंगे सब कुछ। तो एंजॉय करते रहिए मैथमेटिक्स को, इसी प्रकार नेक्स्ट लेक्चर में हम मिलेंगे। Thank you.